सरकार ने delimitation commission से ये कहा है कि आपको और कोई भी extension नहीं मिलने वाली है। मार्च 6 तक का टेन्योर आपके पास है, उसी में डिलिमिटेशन के प्रोसेस को कंप्लीट किया जाए, ये सूत्रों का कहना है। हमारे जिन लोगों से बात हुई, उन ऑफिशियल्स का ये कहना है कि delimitation commission को ऑलरेडी एक साल की extension दी गई थी और वो extension भी इसी चीज़ को माइंड में रखते हुए दी गई थी, क्योंकि पहले साल में ना ही delimitation commission कोई मीटिंग कर पाया और कोविड-19 की वजह से डिलिमिटेशन का प्रोसेस जो है वो मुकम्मल नहीं हो पाया। इस वजह से जो delimitation commission थी उसे एक साल और extension दी गई ताकि मार्च 6, 2022 तक डिलिमिटेशन का प्रोसेस जम्मू कश्मीर के लिए कंप्लीट हो सके। लेकिन इस समय सिचुएशन ये है कि एसोसिएट मेंबर्स से भी मुलाकात delimitation commission ने की। उसके अलावा जो पैनल जम्मू कश्मीर आया उसने जम्मू कश्मीर में भी अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी, सिविल सोसाइटी के मेंबर्स से बातचीत की और जुलाई के महीने में delimitation commission का पैनल जो है वो जम्मू में भी आया और कश्मीर में भी गया। जुलाई 6 से 9, 4 दिनों के वक्फे में अलग-अलग लोगों ने अपने मेमोरेंडम पेश किए और डिलिमिटेशन को लेकर वो क्या चाहते हैं कि क्या होना चाहिए, वो सारी बातें delimitation commission के सामने रखी। इस समय अभी ये बताया जा रहा है सूत्रों के द्वारा कि और कोई भी extension इस delimitation commission को नहीं मिलने वाली और सरकार की इस आ, का इसको extension ना देने का लॉजिक ये बताया जा रहा है कि अगर delimitation commission को और extension दी जाती है तो ऐसा ना लगे कि सरकार नहीं चाहती कि जम्मू कश्मीर में Assembly के चुनाव हों, क्योंकि रिपीटेडली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से भी ये कहा गया कि जैसे ही डिलिमिटेशन का प्रोसेस कंप्लीट होगा वैसे ही चुनाव जम्मू कश्मीर में करवा दिए जाएंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए अब delimitation commission को ये कहा गया है कि वो मार्च 6, 2022 की जो डेडलाइन है उसी पर स्टिक करें और मार्च 6, 2022 से पहले पहले डिलिमिटेशन की रिपोर्ट जो है वो आ जानी चाहिए। साथ ही आपको बता दें कि जस्टिस रिटायर्ड रंजना प्रकाश देसाई जो है वो चेयर कर रही हैं delimitation commission के पैनल को और delimitation commission के पैनल में चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी हैं सुशील चंद्र, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर के के शर्मा भी हैं और 90 Assembly सीट्स को डी 90 Assembly सीट्स को जो है डिलिमिट किया जा रहा है इस प्रोसेस के थ्रू। जब जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज किया गया था दो यूनियन टेरिटरीज में, जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में और लद्दाख यूनियन टेरिटरी में, तो उस समय सीट्स भी बढ़ाई गई थी, सात सीट्स को इंक्रीज किया गया था। और जब ये पूछा गया कि Assembly के चुनाव होने में होने में डिले क्यों हो रही है, आपको याद होगा कि जिस समय सभी पूर्व मुख्यमंत्री जम्मू कश्मीर के प्रधानमंत्री से मिलने के लिए उनके आवास पर गए थे, उस समय भी उस मीटिंग में भी ये चर्चा हुई थी कि आखिर Assembly के चुनाव होने में इतना डिले क्यों हो रहा है, डिलिमिटेशन के ऊपर इतना फोकस क्यों किया जा रहा है। तो उस समय भी ये कहा गया था कि ये जो सात नई सीट्स इंक्रीज की गई हैं ये सीट्स, इन सीट्स पर चुनाव कहाँ से होंगे? जब तक ये मालूम नहीं होगा तब तक चुनाव मुमकिन कैसे हो सकते हैं? इसी के चलते जब तक डिलिमिटेशन का प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगा तब तक पॉसिबल नहीं है कि जम्मू कश्मीर में Assembly के चुनाव हो। लेकिन इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि किसी को ये ना लगे कि जम्मू कश्मीर में जानबूझकर चुनावों को डिले किया जा रहा है, delimitation commission को जो है कह दिया गया है कि आप जो मार्च 6 2022 की डेडलाइन है उसी डेडलाइन को फॉलो करें, एक और extension नहीं दी जाएगी delimitation commission को ये रिपोर्ट सबमिट करने के लिए। लेकिन अभी भी इस डिलिमिटेशन के प्रोसेस में दो इंपॉर्टेंट कड़ियां बाकी हैं। पहली इंपॉर्टेंट कड़ी ये कि पहले जब ड्राफ्ट रिपोर्ट बनती है तो उसे जितने भी एसोसिएट मेंबर्स हैं, यानी कि जो जम्मू कश्मीर के मेंबर पार्लियामेंट्स हैं, उनके साथ उस ड्राफ्ट रिपोर्ट को शेयर किया जाएगा। मेंबर पार्लियामेंट्स में आप सभी लोग जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के मेंबर पार्लियामेंट डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जुगल किशोर शर्मा हैं और उसके अलावा अगर कश्मीर से भी तीन मेंबर पार्लियामेंट हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के। एक तरफ ये भी दिक्कत की बात है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपना जो स्टांस लिया था कि हम delimitation commission से बात नहीं करेंगे, हम इस मीटिंग में नहीं जाएंगे। एक तरफ कहा गया था कि क्योंकि लास्ट मिनट मीटिंग बुलाई गई है उसलिए नहीं जाएंगे, और दूसरी तरफ ये भी जस्टिफिकेशन दी गई कि क्योंकि ऑलरेडी जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट को नेशनल कॉन्फ्रेंस के ही लीडर्स ने सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया हुआ है, तो किस तरीके से वो इस डिलिमिटेशन के प्रोसेस में पार्टिसिपेट करें। लेकिन दूसरी ही तरफ जब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला से भी बात की गई, उनसे पूछा गया कि क्या वो delimitation commission के साथ बात करेंगे, और जब पैनल भी कश्मीर गया तो नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से भी मेमोरेंडम जो है वो पेश किया गया था। जम्मू के भी उस समय के प्रोविंशियल प्रेसिडेंट देवेंद्र सिंह राणा ने मेमोरेंडम पेश किया था और उसको लेकर भी कुछ हंगामा कश्मीर घाटी में हुआ था, जिसको लेकर जस्टिफिकेशन डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने दी थी। उन्होंने कहा था कि जम्मू की कुछ डिमांड्स हैं, उन्हें भी सामने रखना ज़रूरी है, हम अपनी बात रख रहे हैं delimitation commission के सामने। जहां लोगों को रिप्रेजेंट करने की बारी आएगी वहां हम अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटेंगे, ये कहा गया था। इसी को ध्यान में रखते हुए अब अज्यूम ये ज़रूर किया जा सकता है कि अब जब एसोसिएट मेंबर्स की मीटिंग कॉल की जाएगी ड्राफ्ट रिपोर्ट शेयर करने के लिए, तो जितने भी मेंबर्स हैं वो उस मीटिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन कहा कुछ नहीं जा सकता। हो सकता है जिस समय मीटिंग की बारी आए उस समय नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर्स जो हैं वो एक डिफरेंट स्टांस अपनाएं, नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो मेंबर पार्लियामेंट हैं कश्मीर घाटी से वो एक अलग स्टांस अपनाएं, ये, ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। लेकिन वहीं delimitation commission को क्योंकि अपना काम मुकम्मल करना है, ड्राफ्ट रिपोर्ट सबमिट करने के बाद दूसरा मेजर काम ये है कि उसी रिपोर्ट को पब्लिक डोमेन में लाना है, ताकि जम्मू कश्मीर के किसी आम नागरिक को भी अगर कोई खदशा है इस रिपोर्ट को लेकर, वो भी कोई ऑब्जेक्शन है तो वो ऑब्जेक्शन भी फाइल की जा सके। उसके अलावा अगर सिविल सोसाइटी के किसी मेंबर को कोई ऑब्जेक्शन है वो भी फाइल की जा सके।
और पॉलिटिकल पार्टीज, जो अन्य पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो एसोसिएट मेंबर्स नहीं भी हैं इस delimitation commission की, उन्हें भी अगर कोई खदशा है तो वो भी फाइल की जा सके। लेकिन delimitation commission को ये कह देना कि आपको अपनी डेडलाइन को फॉलो करना है, इसका मतलब यही है कि जो कहा जा रहा है कि अगस्त 2022 से पहले पहले जम्मू कश्मीर में चुनाव हो जाएंगे, ये मुमकिन नज़र आ रहा है। कई सारे लोग ये भी बातें कर रहे थे कि हो सकता है delimitation commission को अपनी रिपोर्ट फाइल करने में, प्रोसेस मुकम्मल करने में एक लंबा समय लग जाए और जो चुनाव हैं जम्मू कश्मीर में वो जल्दी ना हो। लेकिन अब क्योंकि सरकार का ये कहना है कि हमारी मंशा ये है कि जल्द से जल्द जम्मू कश्मीर में चुनाव हो, इसके चलते डिलिमिटेशन के प्रोसेस को भी जल्द ही खत्म किया जाए। लग रहा है कि अगस्त से पहले पहले, अगस्त 2022 से पहले पहले पॉसिबल है कि जम्मू कश्मीर में चुनाव हो सकते हैं। अब delimitation commission में स्टेक होल्डर्स की अगर बात की जाए तो जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज थी उन्होंने अपने मेमोरेंडम पेश किए थे और ये भी एक डिमांड delimitation commission के सामने रखी गई थी कि पीओजेके के लिए, के रेफ्यूजीज, पीओजेके के लिए, पाक ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के लिए जो सीट्स फ्रीज करके रखी गई हैं उन्हें डीफ्रीज करने का अगर कोई प्रावधान है तो उन्हें डीफ्रीज किया जाए। लेकिन साफ तौर पर delimitation commission ने कह दिया था कि वो उनके परव्यू में नहीं आता, वो पॉसिबल नहीं है, उनका काम है जो अनफ्रीज सीट्स हैं उन्हीं को डिलिमिट करना। लेकिन इस डिलिमिटेशन में भी दिक्कत कहाँ आ रही है? दिक्कत आ रही है कि जो नई डिस्ट्रिक्ट्स बनाई गई थी जिस समय जम्मू कश्मीर में कांग्रेस पीडीपी की सरकार थी और सरकार के जो मुखिया थे, यानी कि जम्मू कश्मीर के जो उस समय के मुख्यमंत्री थे वो गुलाम नबी आज़ाद थे, उन्होंने जो आठ नई डिस्ट्रिक्ट्स कॉन्स्टिट्यूट की थी जम्मू कश्मीर में, उसकी वजह से और साथ ही में उसके बाद फॉलोइंग नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की कोalition गवर्नमेंट जिसके मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला थे, उन सरकार में जो नई तहसील्स बनाई गई, नई ब्लॉक्स बनाए गए थे, उस वजह से कुछ दिक्कतें delimitation commission को आ रही हैं। क्योंकि आप जानते हैं, हमने आप तक पहले भी पहुंचाया कि किसी एक गांव के लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि हमें अगर पुलिस से रिलेटेड कोई काम है तो हमें दूसरी डिस्ट्रिक्ट में जाना पड़ता है, अगर हमें रेवेन्यू से रिलेटेड कोई काम है तो हमें दूसरी डिस्ट्रिक्ट में जाना पड़ता है। इस तरीके की प्रॉब्लम्स जो है वो कई सारे ब्लॉक्स में, कई सारी तहसील्स में देखने को मिल रही हैं, जिनकी जुरिस्डिक्शन कहाँ फॉल करती है, जो किस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में फॉल करते हैं, उसको लेकर क्लैरिटी नहीं थी। क्योंकि जब नई डिस्ट्रिक्ट्स कॉन्स्टिट्यूट की गई, जब नई तहसील्स, नए ब्लॉक्स बनाए गए, तो वो कुछ एक कन्फ्यूजन्स जो है उस समय फॉलो हुई थी। लेकिन जब बारी आती है इलेक्शंस की, तो क्लैरिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उस डिस्ट्रिक्ट का वोट जो है वो उसी डिस्ट्रिक्ट में पड़े जिस डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले वो लोग हैं। तो ब्लॉक अगर किसी और डिस्ट्रिक्ट में है लेकिन उनकी जो जुरिस्डिक्शन है वो किसी और डिस्ट्रिक्ट में है, उस वजह से कन्फ्यूजन पैदा हो सकती है, जिसके चलते उसको भी डिलिमिटेशन प्रोसेस में जो है सर्वे ऑफ इंडिया के साथ मिलकर एक क्लैरिटी लाने की कोशिश की जा रही है, ताकि जब डिलिमिटेशन की रिपोर्ट आए तो किसी भी तरीके की परेशानी लोगों को ना हो, और अगर कोई ऑब्जेक्शन उसके बाद भी होते हैं तो लोगों के पास पूरा पूरा अधिकार है कि वो ऑब्जेक्शंस भी फाइल कर सकते हैं।
अब अगर बात करें कि पहले जम्मू कश्मीर की सीट्स को अगर देखा जाए तो पहले जम्मू कश्मीर में 46 सीट्स कश्मीर डिवीजन के पास थी, 37 सीट्स जम्मू डिवीजन के पास थी और लद्दाख के पास 4 सीट्स हुआ करती थी। अब लद्दाख चूंकि अलग यूनियन टेरिटरी हो गया है तो लद्दाख की सीट्स को माइनस कर दिया जाए, 83 सीट्स उसके बाद बचती हैं, लेकिन 7 सीट्स को क्योंकि इंक्रीज भी किया गया जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत, तो 90 सीट्स को अब डीलिमिट करना है। 90 सीट्स को बताना है कि वो कौन-कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसीज होंगी जहां से वो 90 सीट्स पर इलेक्शंस लड़े जाएंगे जम्मू कश्मीर में। और जब भी जम्मू कश्मीर में Assembly के इलेक्शंस होंगे तो लोगों की इस समय जो परेशानी है कि इस बाबूशाही में हमारी बात नहीं सुनी जा रही, हमें अपने नुमाइंदे चाहिए, अपने चुने हुए नुमाइंदे चाहिए, वो एक परेशानी जो है वो दूर हो जाएगी। और साथ ही में एक बड़ा सवाल जो जितने भी पॉलिटिशियंस हैं उनके मन में भी है, जितने भी लीडर्स हैं उनके मन में भी है, वो ये है कि स्टेटहुड पहले होनी चाहिए, उसके बाद चुनाव होने चाहिए। लेकिन जहाँ तक गृह मंत्री अमित शाह का ताल्लुक है, जिस समय वो जम्मू कश्मीर में भी आए तो उन्होंने यही कहा था कि आने वाले समय में जल्द ही चुनाव करवाए जाएंगे, स्टेटहुड भी मिलेगी, लेकिन ऑर्डर जो है वो नहीं बताया गया कि पहले चुनाव होंगे या पहले स्टेटहुड मिलेगी। तो ये भी एक चीज़ है जिसे माइंड में रखना ज़रूरी है, क्योंकि एक यूनियन टेरिटरी में आप चुन तो सकते हैं अपने नुमाइंदों को, लेकिन वो ताकतें उनके पास नहीं होती जो ताकतें एक स्टेट में पॉसिबल हैं। फिलहाल यही कि delimitation commission अपनी रिपोर्ट जो है मार्च 6, 2022 से पहले पहले ये पूरा डीलिमिटेशन का प्रोसेस कंप्लीट करेगा और मार्च 6, 2022 के बाद कभी भी जम्मू कश्मीर में Assembly के चुनाव हो सकते हैं।